गुट मॉर्निंग गाइज वेलकम बैक तो अनदर व्लॉग आज उत्तरा खंड का जो ट्रिप है वो खतम हो रहा है तो आज मैं यहां से घर जा रहा हूं डेली निकलूंगा अभी सुबह के साड़े माँ बज रहे हैं साड़े आट बजे उड़ीया था अभी जाके नहां दो क्योंका रेडी हो चाओंगा सामामान में प्राइक करा थां एंद टैकिक मागोडा हो गुई है सामान वारा है निकल गवह जाओंगा साड़े दस बजे इसको छोड़के वापिस डेली जाने का मन तो नहीं करता है, बट जाना पड़ेगा, तब ही तो वापिस आऊँगा, यहां से अल्मूस्स साथ गंटे लगेंगे घर जाने के लिए, 307 किलो मेटर है, घर तक बुरा, ज्यादा कोई चैलेंज नहीं है, आराम से पहुंच जाऊ यहां वाप तो इस वीव, ऐसे वीव को छोड़के जाने का थोड़ी नामन करता है, गूड मॉर्निंग गाईज, सो, सुबह के दस बच के, सो सुबह के साड़े दस हो रहे हैं और मैं निकल चुगा हूँ अभी, होटेल था और वहां से जो डाउन हिल है, वह भी बहुत ज्यादा स्टीफ है, यहां से मॉल रोड काफी नीचे है, अगर आपको पैदल जाना है तो दिक्कत आएगी, इसलिए यहां पर जो उपर होटेल जितने भी हैं यह लोग फ्री पिक अप ड्रॉप सर्विस देते हैं, सुबह 10 बजे से रात 9 बजे तक, कल मैं भी जब बोटिंग करने गया था तो मुझे भी फ्री पिक अप ड्रॉप मिला था, यह देखो कितना जादा स्टीफ है देख लो, कैमरे में शायद समझ ना आए इतना बट वाकई में बहुत जादा स्टीफ है यह, कि आए इसटीफ हैं, जाए चार दिन राइड कर रादा बहुत जादा मजा हरा था बाइट कटम हो गया, बट अब राइट खदम हो चुकी है घर की और निकल चुका हूँगा दुबारा फे रहा हूँगा और नैनी ताल मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे पहले लगता था कि एक लेक है उसके लिए क्या जाने का नैनी ताल बट वाकि में नैनी ताल is very beautiful just because of this lake और अभी लेक अल्मोस्ट खाली है क्योंकि लॉंग वीकेंड था लोग रुके हुए थे सैटेड़े संडे काफी साथा एंजॉई किया आज बंडे है तो most of the people are leaving नैनी ताल होटेल में भी बहुत सारे चेक आउट हो रहे थे जब मैंने चेक आउट किया तो तो आपको यहां पर बहुत कम लोग दिखेंगे जो अपना लेक है उसमें और यह का मॉल रोड है आप देख लो काफी अच्छा मॉल रोड है है अपनिंग है थोड़ा मतलब बाकी हिल स्टेशन का अकॉर्डिंग यहां का मॉल रोड थोड़ा बड़ा है काफी लंबा अल् कल शाम में यहां पर बहुत ज़्यादा भीड़ थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि रज़ौरी में गुम रहा हूँ क्योंकि सारे डेली के लोग ही दिख रहे थे यहां पर गाड़ियां जितनी दिख रही थी सारी डेली की दिख रही थी I mean most of them were from डेली only voting बहुत कम हो रहा है लेक में इस टाइम पर खाली है पूरा क्योंकि ओविएसली लोग अब घर जा रहे तो voting करेगा कौन कल तो बहुत जादा भीड थी अभी दिन में थोड़ा सा भीड और बढ़ जाएगा यहां पर क्योंकि अभी तो सुबह सुबह का टाइम है तो इसलिए लोग नहीं आ रहे होंगे most likely बट दिन में थोड़ा सा भीड जोए यहां पर बढ़ जाएगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि मुझे कुछ खरीदना था और मैं में पार्केट में घूसिया था बाइक लेकर और वहां पर बहुत जादा भीड थी इस टाइम पर वहां से बाइक निकालने में आलत खराब हो गई कि मेरे दो टो कर दो में मुझे लेना है लेफ को को कुछ मैं निकल यहोंगा भाहर मेरे हैं ऐस्चाहर कंध़ ख्राशता है कि इसी रास्ते से निकल याँ नगा है कि आ यहां दूसरे कन्वेंस से भी आओगे तो भी चलेगा यहां पर बाइक्स रेंट पर मिलती है तो आप इजिली बाइक्स रेंट पर लेके और काम चला सकते हो तो यहां से डेली 327 किलोमेटर सीधा दिखा रहा है और मैपस में मुझे 303 किलोमेटर दिखा रहा है सो चलो देखते हैं कौन सा वाला सही है सो रीफिलिंग कराना बहुत ज़रूरी है रीफिलिंग करा लेता हूं सो आगे जाके कोई लफड़ा ना रहे ओके सो रीफिलिंग हो चुका है 250-260 किलोमेटर तक और जाएगी बाइक सो डेली एंटर करने से थोड़ा सा पहले दुबारा से रीफिल कराना पड़ेगा आज भी पूरा दिन सनी रहने वाला है तो थोड़ा सा आगे जाने के बाद जो गर्मी लगेगे मुझे मैं ही जानता हूं यहां पर तो मौसम के मज़े ले लिए बट असली मज़े ना टेली जाके पता चलेगा हुआ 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 है हुआ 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 है कि आए ओ यह गारी तो शायद जब मैं आरा था तबसे पल्टी हुए है यहींपे बिल्कुल dense forest area चालू हो गया है, almost isolated है, कुछ भी नहीं है आसपास and mobile से network भी गायब हो किया है, आप देख लो कितना dense है जंगल ये, पुरा, और ये काफी दूर तक ऐसे dense रास्ता मिलने वाला है, क्योंकि इसी रास्ते से आया था मैं, so I know that, and network भी काफी time तक नहीं मिलेगा, but कोई दिक्कत नहीं है, it's all safe, so अभी तो मैं घर जा रहा हूँ, and देरे देरे वीडियोज एडिट करकर के डालता रहूँगा, and इस मंद मेरे एक और राइल प्लैंट है, अपने friends के साथ, office के ही friends है, तो उनके साथ भी जाने वाला हूँ, और वो राइल भी थोड़ी दंब होगा मैं आपको, I am eagerly waiting for that ride to happen, और 24th से start है, ride, October, यहां से 281 km बचाए, 6 गंटे, 7 मिनट लगेंगे, और time of arrival है, 5 बचके, 33 मिनट शाम में, और वहां पर traffic जो है, बहुत जबरदर्स त्वागत करेगा मेरा, मुझे मालूम है, आज Monday है, तो दिल्ली गुस्ती बैंड बजने वाली है, इतने, पूरा dense forest है, दोनों साइड देख लो, आप दिखा रहा हूँ है, और ऐसे dense forest में, राइट करने का मज़ा बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, और मैं अभी वही मज़े ले रहा हूँ, ऐसा ही dense forest में मसूरी वाले रास्ते में भी आता है, जब आप मसूरी जा रहे हो, या फिर मसूरी से जब नीचे उतरते हो, उस टाइम पे भी ऐसा ही बिल्कुल dense forest आता है, जो राजा जी टाइगर रिजर्व से होके निकलता है, और ये भी भाई साब ultimate view है, सच में, और जो पेड़ के shadows बने हुए है, वो और भी जादा अच्छे लग रहे हैं, क्योंके भी जानाँ झाली से बिल्कुल कि इसके पहले के जो भी वीडियो देखे आपने वह जारे वाइड एंगल में नहीं है वीडियो आपको थोड़ा सा क्रॉप दिखेगा विकर्ज कल मैंने वाइड एंगल बंद किया था फिशा इफेक्ट रोपने के लिए क्योंकि कल में व्लॉग कर रहा था इस वीडियो थोड़ा सा क्रॉप आपको दिखेगा मैंने अभी रास्ते में रोक के और उसको सही कर लिया यह चेक्पोस्ट है अगर आपने रेइस्टर नहीं कराया है तो यहां पर गाड़ी रुकवा के रेइस्टर कराएंगे यह लोग उदर से जाब आप वापीस आओके आपको यह लोग यहां पर रेइस्टर कर रहे हैं अगर आपने नहीं कराया है तो रेजिस्टर करना पड़ेगा आपको उसके बाद ही छोड़ेंगे राप कुला आपको विश्टर काताएं वकार्मीज रोगी नहीं पहादी रास्ते खतम हो गया है प्लेन स्टाइट हो गया है काफी पहले से ही और गर्मी बहुत जादा लग रही है असला गीलिड है बिल्कूल की ऑक्तोबर है ऐसा लग रहे है बिल्कुल में जून टाइप गर्मी है बहुत जादा गर्मी लग रही है एंड आगे जैसे जाओंगा यह गर्मी और बढ़ती जाएगी आइनों गर्मी बहुत जादा है भी पानी पीने के लिए रुका था यहां से और दोसो चौदर किलोमेटर बाखी है सारी चार गंटे लगने वाले हैं शाम में 5 बचके 31 मिनट पे पोछ जाओंगा मैं और यह जो रोड है यह सीधा हरीदवार चला जाता है तो यहां से हरिदवार 185 km है एंडिया से मुरादाबाद 25 km है यहां से लेफ्ट लेना है तो मैं मुरादाबाद पहुंच चुगा हूं यहां से लेफ्ट लेना है अपने दिल्ली के लिए और यह रोड खराब है ऐसे रोड ने स्वागत किया है देख लो टूटा फूटा जैसे फाइनली फोर लेन रोड में आ गया हूं यहां पे ज्यादा चालेंज नहीं होगा तो तो है कुछ नहीं कर सकते सूरजदेवता थोड़ा रहम करो या प्लीज मुरादाबाद बरेली एक्ष्प्रेस वे था रोड बहुत अच्छा था थोड़े बहुत त्यास लग रही है तो मैं सोच रहा हूं जूस पी लेता हूं बड़ी आप यहां पर शॉप है यहां रुक के जूस पीता हूं आप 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 कि आप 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 कर दो के सब्सक्राइब करने के लिए अब थोड़ी से एनर्जी आई है गर्मी में ऐसे कुछ खाने का मन नहीं करता बस लिक्वीड ही लेते रहो जूस लस्य और आल दाट कि क्राइब आपर एज अफ नौ यहां से 88 किलोमेटर से मेरे घर तक पूरा एंड दो घंटे लगेंगे जाने के लिए तो आगे से एक्जिक लेना है डेली के लिए डेली इस 32 किलोमेटर और मेरे घर तक पूरा 57 है त्राफिक के दर्शन चालू हो गया हम अराउंड गाजियाबाद राइट नौ यहां से 46 किलोमेटर से यहां से 46 किलोमेटर घर है एक गंटे बीस मेंट लगेंगे और मुझे रिफिल भी कराना पड़ेगा क्योंकि लास्ट रिफिलिंग से बाइक 261 किलोमेटर चल चुकी ह स्वाइब एंटर डेली अलरेडी यहां से 23 किलोमेटर है 55 मिनिट लगेगा पहुंचने के लिए तो यहां से ट्राफिक मिलेगा अच्छा खासा बाइक में फ्यूल इकदम कम है फ्यूल पंप डूंड के फ्यूल डलाना बहुत ज़रूरी हो गया अधर्वाइज पूरे रास्ते तो मैं अच्छे से आ गया घर के पास ही पता चले बाइक ठेलना पड़ रहा है तो आगे बस ट्राफिक ही है और कुछ हैं नहीं दिखाने के लिए इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं थैंक यू बेरी मुच पर वाचिंग इस वीडियो एंड अगर आपको वीडियो पसंद आया हो प्लीज लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं फिर ऐसी किसी व्लॉग में तब तक के लिए बाबाई डेट किया नमस्कार, have fun, stay safe, bye bye